कुछ ऐसे छोटे छोटे ट्रिक्स जो आपके डेली लाइफ में आपको बहुत ही काम आने वाल हैं आपका मुश्किल से मुश्किल काम भी इजी हो जाएगा हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो हर रोज की तरह आज मैं फिर से बहुत ही यूस्फूल टिप्स और ट्रिक्स लेकर आई हूँ और कुछ अमेजिंग से वीडियोज हम देखेंगे तो वीडियो को लाश तक देखेगा पसंद आये तो लाइक कीजेगा शेय केजेगा अपने दोस्तों के साथ तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं पहले टिप जीरे का इस्तमाल लब हम लोग हर सबजी में करते हैं ये सबजी का स्वाद बढ़ाता है खुश्बू बढ़ाता है लेकिन जब भी आप खरीद कर जीरा लेकर आए हैं तो उसको चुन भी जरूर लेजेगा उसके बाद ही कंटेनर में फिल करिएगा साथ में आप एक काम और करिएगा जिसे आपके जो है सबजी का स्वाद और भी जादा बढ़ जाएगा साथ में खुश्बू भी बढ़ जाएगी तो जब भी आप कंटेनर में फिल करें न तो जीरे को इस तरीके से क्रश्ट जरूर कर लिजेगा अगर आप एक बार में सारे जीरे को क्रश्ट करके रखना नहीं चाते हैं तो जब भी आप सबजी में इसको डालने वाले हो तो थोड़ी-थोड़ी मातरा में इस तरीके से हाथों पर रखकर इसको क्रश कर लिजे उसकी बाद सबजी में इसको डालेगा आप देखेगा इसकी जो खुशुब है बहुत ज़ादा निकल के बाहर आएगी साथ में आपके जो खाने का स्वाध है जिसमें आप इसको डालने वाले हैं वो भी बढ़ जाएगा इसके बाद आप जीरे को इस तरीके से कंट्रेर में फिल कर लीजे उमीद करती हूं आपको ये टिप जरू यूसफुल लगी होगी और अच्छी लगी है तो इसे ज़र सद चाहिए न्यूसपेपर तो न्यूसपेपर को इस तरीके से छोड़ शोड़ टुकड़ों में आप फाड कर जो भी जला हुआ बरतन है आप में उसमें रख लीजे न्यूसपेपर से जो है जलापन जो हता है बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है उसके बाद आपको लेना पांसे दस मिनिट के लिए जब पांसे दस मिनिट हो जाए तब आप कोई सरीके का कर्ची लीजिए और इससे इस तरीके से साफ करते चाहिए आप देखीगा चुटकियों में जो है बिना हाथ लगा ही आपकी जो कड़ाई है वो बहुत ही अच्छे से साफ हो जाती है तो इ जाए कि स्क्रबर लीजिए उसमें थोड़ा सा सोप लीजिए और इस तरीके से उसको रब करते जाए आप देखेगा आपकी जो कड़ाई है ने बहुत ही अच्छे से साफ हो जाएगी लगेगा ही ने कि यह जली ती तो यहाँ पर बहुत ही साफ हो चुका है तो चलिए इस है ना हम उनमें से कप खरीद लेते हैं कई बार हम लोकल कप भी लोकल मार्केट से खरीद लेते हैं लेकिन यह जो लोकल कप होते है ना इनके साथ एक प्रॉब्लम होती है कभी कबार जैसे हम गरम चाय जब इसमें छानते हैं ना तो यह क्रैक हो जाते हैं अंदर से या फिर इ कि यह समय तक चली से यह लंबे समय तक चले तो इसके लिए एक तरीका बहुत ही अच्छा सा आउम को बताने वाल है उल्ड जब ये अच्छे से ठंड़ा हो जाए चिल हो जाए तब आप इसको निकालिए उसके बाद आप इसको यूज करना स्टार्ट करिए तो ये काम जो है हमें जो नए कप हम जब खरीद कर लेकर आते हैं तब ही करना है पुराने कप में नहीं कि क्योंकि नए कप जcop होते है ना तो जब हम इसको इस तरीके से region में रख देते हैं तो इसका जो वेस होता है बहुत ही जदा इस ट्रॉंग हो जाता है जिसके बाद हम इसे कलए गरम चाय वेगयर चानते हैं तो ज़ल्दी राइक नहीं करें है या फिर इसकी च्एट लेकर लेकर आया न तो एक बाइए ये तरीका जरूर ट्राय करके देखेगा और आप जरूर देखेगा कि आपके जो ये कप ना बहुत लंबे समय तक चलते हैं तो जरूर ट्राय करिएगा अगर टिप यूसफुल लगी है तो प्लीज वीजे देख लेते हैं हमारी अगली टिप खराब हो जाते हैं बार बार इसको धूब दिखाने की ज़रुत पड़ती है तो उसकी जगह आप इस्तमाल करिए थोड़ा सा हल्दी तो जितनी कॉंटिटी है डाल वेगरे की उस हिसाब से आप इसमें हल्दी डाल दीजे और अच्छे से इसको मिक्स कर लीजे तो हल्दी जो है जो पहले के जमाने से इस्तमाल किया जा रहा है तो इस तरीके से आपके जो अनाच है वो जल्दी खराब भी नहीं होंगे और अलग से इसको आपको धूब दिखाने की ज़रुत भी नहीं पड़ेगी तो उमीद करती हूँ टिप जरूर यूसफुल लगा होगा जरूर ट्राय करिएगा और यूसफुल लगी है तो इससे ज़र सदा शेयर करिएगा तो चलिए देखते हमारी नेक्स टिप कौन से है तो यहां पर लिया है मैंने बर्फ बर्फ के क्यूब्स जो हमने यहां पर ट्रे में जमा कर रखा है अगर आप चाहे तो एक बड़े से कंटेन बर हम पोचा लगा लेते हैं जिसे हमारा रूम जो है ठंडा रहे है तो हम पोचा लगाने के लिए इस्तमाल करते हैं नॉर्मल पानी जिसे हमारा जो रूम है उतना ज़्यादा कूल नहीं रह पाता है बहुत ही जल्दी जो है वो नॉर्मल हो जाता है जो फर्ष होती है वो तो इसमें उतनी जादा थंड़क नहीं रहती है तो यह जो क्यूप्स हैं आईस क्यूप्स आप वो पोुचे के ट मुला लीजे तो जिससे जो हमारा पोुचा का पानी है वो बहुत ही जादा थंड़ा हो जाएगा जिसके बाद हम जब इससे है न इसको पोचा लगाएंगे फर्ष वेगरा में तो बहुत ही अच्छे सी एक ठंडक रहेगी फर्ष में कई बार होता है कि हम कई घुरों में होता है कि दो बार तीन बार वो लोग पोच्छा लगाते हैं तब तो बहुत ही अच्छा हो रहेगा क्योंकि यह जो बर्फ का पानी से अगर हम पोच्छा लगाते हैं जो फर्ष है बहुत ही ज़्यादा ठंडा रहता है तो इस गर्मी के म जैसे घर में सारे मेंबर जब खाना खा लेते हैं तो बरतन में थोड़ा सा चावल बच जाता है तो हम क्या करते हैं काटूरी में निकाल कर इस तरीके से रख देते हैं अभी जैसे कि बहुत जादा गर्मी भी पढ़ रही है तो हम इसको बाहर नहीं छोड़ते हैं इस तरीके से गरम करें अगर हम पानी रख इसको गरम करते हैं तो इसका जो स्वाद है वो खराब हो जाता है तो उसकी जगा आप इस तरीके का पॉट ले लिजे जिसमें हम रोटी बेगा रखते हैं और उसमें थोड़ा सा ज्यादा गरम पानी आप रख दीजे रखने के बाद जिस भी धकन को खोल के देखिएगा जो चावल टाइट हो चुके थे फ्रिज में रखने के कारण तो वो बहुत ही अच्छी से सॉफ्ट हो जाएंगे और एक अच्छी सी गरमाहट पूरे चावल के अंदर चली जाती है जिससे चावल बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं और भी अच्छे लगते हैं तो क्योंकि अभी गरमी की टाइम है तो जैसे मैंने का फ्रिज में हम लोग रखते हैं तो वो चावल बिलकुल भी खाय नहीं जाते हैं तो इस तरीके से आप उसको गरम करके इस्तमाल दुबारा कर सकते हैं उमीद करते हूं यह वाली टिप भी करिएगा और मुझे मोटिवेट करिएगा अगर आप चनल पर पहली बार विजिट किये हैं तो इससे सब्सक्राइब कर लीजेगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा आपको इन में से कौन सी ट्रिक सबस्यादा यूसफुल लगी है और आप मेरा वीडियो कहां से द